So hey guys, welcome to study skills success, तो याज नी 2021 के examinations के regarding एक doubt काफी सारे students का आ रहा था जो की common doubt था, तो मैंने सोचा कि उस पर एक proper वीडियो बना दी जाए और उसके बारे में पूरे detail में बता दिया जाए, तो उसी पर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, वीडियो काफी जाता interesting and important हो होने वाली है, then वीडियो को लास तक जरूर देखिएगा, then doubt ये था कि डिजी लोकर certificate को, क्या हम नी 2021 के registration करते हैं वक्त, या फिर इसकी counseling के वक्त, या फिर नहीं, simple बाशा में बोला जाए, कि डिजी लोकर certificate valid है या फिर नहीं, इसके बारे में बात करेंगे, सबसे पहले ज reason से आपको नहीं मिल दा है, तो उस condition में आप उस certificate को, डिजी लोकर की official website से जो है, वो download कर सकते हैं, ठीक है, तो ये तो होता है, डिजी लोकर, क्या इस परकार के certificate को, जो कि हमने डिजी लोकर से download किये हैं, वो valid होते हैं या फिर नहीं, तो यार जितना मैंने सर्च किया ना, बोला जाए, तो नीट 2021 के application form को fill up करते वक्त, इसके अलावा, आप counseling के वक्त भी डिजी लोकर certificates को use कर सकते हैं, ठीक है, तो उमीद करता हूँ, ये doubt आपका पूरा का पूरा clear हो गया होगा, एक बार और बता देता हूँ कि डिजी लोकर certificates को, फिर चाहे कोई सा भी certificate हो, आप आपने कोई सा भी certificate, डीजी लोकर से अगर download किया है, उस certificate को आप नीट 2021 के registration में, इसके लावा नीट 2021 की counseling में use कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी invalid नहीं है, मुझे इतना ही मिला है, ठीक है गाइस, बाकी, ये थी आज की वीडियो, उमीद करता हूँ कि ये doubts आपका पूरा का प सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर लीजेगा, ताकि इसी पर करगे important videos and details आगे इस चैनल पर आप सभी को मिल सके, इसके लावा personally अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाते हैं, तो आप Instagram पर मुझे follow कर सकते हैं, simple study skills success search कीजेगा, आपको ID मिल जाएगी, वहाँ पर नी 2021 यारे की medical education के regarding मिलती रहें, बाकि मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.